सो हेलो गाइस, मेरा नाम है सैम और इस वीडियो में हम Soul Land सीरीज के एपिसोड 214 को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं। वैसे इससे पहले मैंने नोवेल के जरिए भी कुछ पोर्शन को एक्सप्लेन कर दिया था, पर रियल फुटेज को देखकर समझने में और भी ज़्यादा मज़ा आता है। और Soul Land के क्रिएटर्स नोवेल को भी थोड़ा आगे पीछे रखकर सीरीज बनाते जा रहे हैं, इसलिए अब चलिए जल्दी से एपिसोड 214 को एक्सप्लेन करते हैं। अब जैसे ही वीडियो स्टार्ट होता है तो हमें fire and ice spring lake दिखाया जाता है, जहां पर Tang san के चारों रेड रिंग्स Xiao wu के ऊपर घूम रहे थे। इसके बाद जैसे ही Xiao wu पुनर्जीवित हो जाती है तो Tang san के माथे का ट्राइडेंट मार्क एक्टिवेट हो जाता है और फिर Tang san के ऊपर सीगॉड लाइट गिरने लगता है। अब इसी सीगॉड लाइट के प्रोटेक्शन में Tang san के चारों रेड रिंग्स वापस उसके पास लौट आते हैं और फिर जैसे ही वे चारों रेड रिंग्स Tang san में समाते हैं तो Tang san के ब्लू सिल्वर एम्परर के अचानक रिकवर होने के कारण उसके बॉडी से निकला रेड ब्लू कलर का क्रिस्टल टूट जाता है, जिसके झटके से Tang san उड़ जाता है। ये देखकर पुनर्जीवित हो चुकी Xiao wu तुरंत Tang san के पास पहुंचती है और उसका हाथ पकड़ लेती है और उसे गिरने से बचा लेती है। इसके बाद Xiao wu Tang san के सर को अपनी गोद में रख लेती है और उसकी हालत को देखकर दुखी होते हुए कहती है कि का तुम सच में बहुत पागल हो। इसके रिप्लाई में Tang san उसे कहता है कि Xiao wu, तुम्हारे लिए मैं ये सारे दर्द भी सह लूंगा। Tang san के इतना कहने के बाद अब Xiao wu उसे उसकी एंगेजमेंट रिंग पहना देती है और फिर उसका हाथ थाम लेती है। अब ज़्यादा घायल होने के कारण Tang san के मुंह से खून निकलने लगता है, इसलिए अब Xiao wu Tang san को बिठाती है और उसे हील करने लगती है। इसके बाद कुछ ही देर में Tang san हील हो जाता है। उसके बाद वो Xiao wu से कहता है कि दामिंग और अर्मिंग के लिए तुम्हें दोबारा पुनर्जीवित करना उनकी आखिरी इच्छा थी, पर मुझे इसी आशा ने अब तक जिंदा रखा था। ये सुनकर Xiao wu की आंखों से आंसू आने लगते हैं और वो दामिंग अर्मिंग को याद करके रोने लगती है। अब Tang san Xiao wu को शांत कराते हुए कहता है कि दामिंग और अर्मिंग तुम्हें इस तरह से रोते हुए नहीं देख सकते हैं। इसके बाद हमें दामिंग और अर्मिंग के आत्माओं को दिखाया जाता है, जो कि अब Xiao wu से अलविदा लेकर स्वर्ग में चले जाते हैं। अब टैंग हाओ Xiao wu को समझाते हुए कहते हैं कि दामिंग और अर्मिंग जा चुके हैं और तुम्हारे पास अब एक नया जीवन है, इसलिए तुम्हें इसका स्वागत करना चाहिए। टैंग हाओ की बात सुनकर Xiao wu शांत हो जाती है और फिर उन्हें thank you uncle बोल देती है।
ये सुनकर टैंग हाओ उसे टीज करते हुए कहते हैं कि बहुत समय पहले जब तुम दोनों यहाँ आए थे तो तुमने मुझे इस तरह से नहीं पुकारा था। अब Xiao wu टैंग हाओ की बात सुनकर शर्मा जाती है और फिर सर झुकाकर उन्हें शर्माते हुए पापा कहती है। Xiao wu को इस तरह शर्माते हुए देखकर Tang san को उस पर प्यार आने लगता है और फिर वो उससे कहता है कि Xiao wu, I love you, अब मेरे पास आखिरकार तुमसे ये कहने का हक है। Xiao wu, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये सुनते ही Xiao wu जल्दी से जवाब देती है, हाँ मैं करूँगी। का I love you to. ये सुनते ही Tang san बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और Xiao wu से प्रॉमिस करते हुए कहता है कि हमारी शादी बड़े ग्रैंड तरीके से होगी। मैं पूरी दुनिया को ये बताना चाहता हूँ कि तुम मेरी वाइफ हो, तुम्हारी खुशी ही मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी है। ये कहकर Tang san Xiao wu को गले से लगा लेता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हें ज़िंदगी के अंत तक प्यार करता रहूँगा, भले ही हम बूढ़े हो जाएं, हम कभी भी अलग नहीं होंगे। Xiao wu इन सभी बातों पे हामी भरती है और फिर Tang san Xiao wu को किस कर लेता है। अब इस रोमांटिक सीन को सभी सेलिब्रेट करते हैं। अब अगले दिन फायर एंड आइस लेक के एक गुफा के अंदर Tang san खुद को कल्टीवेट करने लगता है और Xiao wu वहाँ पे निगरानी करने लगती है। इसके बाद टैंग हाओ Xiao wu के पास आते हैं और उसे कहते हैं कि चिंता मत करो, Tang san मुझसे भी ज़्यादा ताकतवर है, वो कुछ ही समय के रेस्ट के बाद जल्द ही ठीक हो जाएगा। इसके बाद कल्टीवेट कर रहा Tang san अपनी बॉडी को स्कैन करने लगता है तो उसे पता चलता है कि उसका नर्वस सिस्टम और बॉडी के बोन्स डैमेज नहीं हुए हैं, पर सोल रिंग्स खो देने के कारण उसका मेंटल पावर गड़बड़ा गया है। अब Tang san खुद से कहता है कि सौभाग्य से मेरे पास सी गॉड का डिवाइन लाइट है, जिसकी मदद से मैं इसे दोबारा से संतुलित कर सकता हूँ। उसके बाद मैं इस उथल पुथल हुए सोल पावर को धीरे धीरे एडजस्ट करूंगा। ये सोचकर अब Tang san अपने विजडम स्कल बोन को एक्टिवेट करता है और फिर अपने जुआन तियान मूव्स की मदद से इन डैमेज को ठीक करने लगता है। इसके बाद टैंग हाओ Tang san के चारों ओर उसके मिस्टीरियस हेवनली स्किल के ऑरा को देखकर कहते हैं कि ये सफ़ेद ऑरा देखने में नाजुक लग रहा है, पर इसमें बहुत ही स्ट्रांग थॉट पावर है जो कि Tang san की बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहा है। एक समय पे मैं भी स्टेप बाय स्टेप करके ग्रैंड Soul Land मास्टर के लेवल तक खुद को कल्टीवेट किया था, लेकिन मैंने ऐसी स्थिति कभी नहीं देखी। टैंग हाओ के इतना कहने के बाद हमें Tang san के पास 3 जेड वाइट कलर के लोटस दिखाई पड़ते हैं। इसके बाद Tang san इन तीनों फ्लावर्स को इकट्ठा करके अपने पांचों एलिमेंट्स को पुनः प्राप्त कर लेता है। अपने इस कल्टीवेशन के दौरान ही Tang san अपने जुआन तियान स्ट्राइक को 9th level तक ट्रेन करता है और आखिर में उसे कंप्लीट भी कर लेता है। जिसके बाद Tang san की आंखों पे वे वाइट लोटस दिखाई पड़ते हैं। अब Tang san को पूरी तरह ठीक देखकर Xiao wu उसके पास जाती है और उसे पूछती है कि वो कैसा महसूस कर रहा है और उसे कोई तकलीफ तो नहीं। Xiao wu की उत्सुकता को देखकर Tang san उससे कहता है कि वह बिल्कुल ठीक है। इसके बाद पास में ही खड़े टैंग हाओ Tang san से पूछते हैं कि उसका सोल पावर अभी कितने लेवल पे है। ये सुनते ही Tang san कुछ सोचते हुए अपने ब्लू सिल्वर एम्परर को रिलीज करते हुए कहता है कि वो अभी भी 91 लेवल पे है। अब Xiao wu Tang san के डैमेज हुए मार्शल सोल को देखकर कहती है कि तुमने एक ही बार में अपने पांचों सोल रिंग्स को खोया है, जिसकी वजह से तुम्हारा blue silver emperor martial soul पूरी तरह से बर्बाद हो गया है और तुम्हारे पहले के 4 सोल स्किल्स भी जा चुके हैं। ये सुनकर Tang san जल्दी से कहता है कि मेरे पास 2 मार्शल सोल है, भले ही मेरा ब्लू सिल्वर एम्परर डैमेज है पर इसकी वजह से मेरा हाओ तियान हैमर प्रभावित नहीं होगा, लेकिन ये डैमेज बस कुछ समय के लिए है। एक बार मैं जब दोबारा से सोल रिंग्स को एब्जॉर्ब कर लूँगा तो मुझे अपने कुछ सोल स्किल्स भी वापस मिल जाएंगे। इतना सुनते ही Xiao wu जल्दी से कहती है, तो फिर चलो हम बाहर थोड़ा टहल के आते हैं, क्या कहते हो? इतना कहते ही Xiao wu टैंग हाओ की तरफ देखती है और फिर उनसे परमिशन मांगते हुए कहती है कि पापा आप चिंता मत करिए, मैं और Tang san जल्दी लौट आएंगे। अब टैंग हाओ उन्हें जाने की परमिशन दे देते हैं और उन्हें अपना ध्यान रखने को कहते हैं। परमिशन मिलते ही Xiao wu Tang san को पकड़कर बाहर जाने लगती है और कहती है कि सनसेट फॉरेस्ट के अंदर बहुत सारे सोल बीस्ट हैं, जिनमें से तुम्हें अपने लायक सोल बीस्ट जरूर मिल जाएंगे। अब Xiao wu के एक्साइटमेंट को देखकर Tang san समझ जाता है कि Xiao wu उसके 5 सोल रिंग्स के कारण ही इतनी एक्साइटेड दिख रही है, पर Xiao wu भी कभी सोल बीस्ट थी और सोल बीस्ट को सोल मास्टर के द्वारा शिकार होता देखना उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, पर आज वो उसे सोल बीस्ट को पकड़ने का सुझाव दे रही है। Xiao wu बड़ी मुश्किल से उसके लिए ये डिसीजन ले पाई थी।
ये सोचकर अब Tang san Xiao wu को रोक लेता है और उसे प्रॉमिस करता है कि वो बस बुरे और एग्रेसिव सोल बीस्ट का ही शिकार करेगा। Xiao wu Tang san की इस प्रॉमिस को एक्सेप्ट कर लेती है। इसके बाद Tang san और Xiao wu सनसेट फॉरेस्ट के खुले हिस्से में पहुंच जाते हैं और फिर Xiao wu Tang san से पूछती है कि क्या तुमने अपने पसंदीदा सोल बीस्ट के बारे में सोच लिया है जिन्हें तुम अपनी 5 सोल रिंग्स बनाना चाहते हो? इसके जवाब में Tang san उसे बताता है कि अगर वो अपने ब्लू सिल्वर एम्परर के सोल स्किल्स को ठीक करना चाहता है तो उसे पहले जैसे ही सोल बीस्ट ढूंढने होंगे। ये सुनकर अब Xiao wu कहती है कि इसका मतलब हमें वैसे ही सोल बीस्ट की तलाश करनी होगी जो बिल्कुल उसी तरह के होने चाहिए जैसा कि तुमने अपने पहले के सोल रिंग्स में प्राप्त किया था। इसके बाद Tang san हाँ कहते हुए अपना सर हिलाता है और फिर तभी उसे कुछ याद आता है। फिर वो तुरंत Xiao wu से पूछता है कि अभी उसकी सोल पावर कितनी है। इसका जवाब देते हुए Xiao wu कहती है कि शायद मेरी सोल पावर लेवल 70 या उससे भी ज़्यादा है। ये सुनकर Tang san खुश हो जाता है और उसे बताता है कि शायद ये तुम्हें टॉप क्लास के लेवल 1 टेस्ट से मिले रिवॉर्ड्स के कारण हो सकता है। सी गॉड के 9 टेस्ट को पूरा करने के बाद हमें इसका पता तो चल ही जाएगा। अब Xiao wu Tang san से कहती है कि अब मैं भी पूरी तरह से इंसान बन चुकी हूँ और मुझे भी सोल रिंग हासिल करने के लिए एक सोल बीस्ट को मारने की जरूरत है। ये सुनते ही Tang san Xiao wu से कहता है कि तुम्हारे बॉडी कंडीशन को देखकर ऐसा लग रहा है कि 1 लाख साल के सोल रिंग को एब्जॉर्ब करना अभी भी तुम्हारे लिए जोखिम भरा हो सकता है, लेकिन एक 50 या 60 हजार साल के सोल रिंग को एब्जॉर्ब करने में तुम्हें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद हमें एक सोल बीस्ट को दिखाया जाता है जो कि Tang san और Xiao wu की बॉडी टेम्परेचर को महसूस करता हुआ उनका शिकार करने के लिए पहुंच जाता है और फिर मौका पाकर अचानक से अटैक कर देता है। पर Tang san जल्दी से सावधान हो जाता है और Xiao wu को साइड कर लेता है। Tang san इस अटैक को देखकर कहता है कि ये बोरोडेमन स्पाइडर का पर्सिंग स्किल है। अब Tang san अचानक हुए इस हमले का जवाब देते हुए कहता है कि अगर इस सोल बीस्ट ने हम पर अटैक करने के बारे में सोच ही लिया है तो हम भी इसका स्वागत करते हैं। ऐसा कहकर Tang san अपने सीगॉड ट्राइडेंट को बाहर निकाल लेता है और फिर उस सोल बीस्ट के डायरेक्शन पे हिट कर देता है। ऐसा करते ही जमीन के अंदर से एक बहुत बड़ा बोरोडेमन स्पाइडर बाहर निकलता है, जिसे देखकर Tang san खुद से कहता है कि ये बोरोडेमन स्पाइडर तो मेरे पहले के फोर्थ सोल रिंग के बोरोडेमन स्पाइडर से 3 गुना बड़ा है।
Tang san कितना कहते ही एपिसोड 214 का पहला भाग यहीं पे खत्म होता है। सो गाइस, इसके आगे की सीन को मैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी कंप्लीट कर दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करना तो बनता है। और अगर आप एक नए एनाइम लवर हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। तो अब मैं मिलता हूँ इसके अगले भाग के साथ, तब तक के लिए take care and good day.